Hello everyone, welcome back to J kitchen tadka. तो चलिए आज बनाते हैं पकौड़े, और ये पकौड़े आज बनाएँगे हम चौलाई के। तो चौलाई अगर आपने नहीं देखी तो मैं अभी दिखाऊँगी आपको किस तरह की होती है। तो जो जानते हैं उनको पता है क्या किस तरह की होती है। तो इसके पकौड़े बहुत टेस्टी बनते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो देखिए ये है चौलाई और इस तरह की होती है ये। तो ये चौलाई को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको हम कट कर लेंगे। तो ये बारिश के मौसम में ही ज़्यादा मिलती है, ये लाल वाली भी आती है, उसका भी साग बनता है और इसका भी साग बनता है। तो ये वही है कि मैंने ग्रीन वाली ली है। तो इसको देखिए इस तरह से हम थोड़ी ले लेंगे और इस तरह से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद आप वीडियो में देख रहे हैं जिस तरह से उसी तरह रख लेंगे और इसे काटना आसान हो जाता है और इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे। तो ये इसके पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं, आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। तो देखिए हमने सारी चौलाई हमने कट कर ली है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट पर। और हमने थोड़ी चौलाई ली है उसमें से, और बाकी के हम साग बनाएँगे और जब साग बनाएँगे तो आपके साथ रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए यहाँ पर अब हम इस चौलाई को ले लेते हैं एक बोल में। तो यहाँ पर हमने एक बोल लिया है और इसमें हम चौलाई डाल लेंगे इस साग को। और मेरी चॉपिंग बहुत अच्छी नहीं है इसलिए बहुत थोड़ा मोटा कटा है, आप इसको महीन भी कट सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम डालेंगे सबसे पहले बेसन। तो तीन से चार चम्मच हम बेसन डाल रहे हैं यहाँ पर। आप अपने उसके अकॉर्डिंग डालिएगा, अगर आपका गीला हो जाता है तो थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा। तो देखिए इसमें हमने डाल दिया है दो चम्मच चावल का आटा, इससे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और उसके बाद हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाल दिया है और ये लिया है हमने आलू, और ये भी बारीक कटा हुआ है, ये भी एक आलू है और इसको हमने बारीक काट लिया है। तो हरी मिर्च डाली है ये बारीक कटी हुई। अब हम अजवाइन डाल देंगे इसको इस तरह से हाथ पर रगड़ कर, जिससे अच्छी सी खुशबू आएगी। और उसके बाद इसमें डाल देंगे हम रेड चिली पाउडर और नमक। और अगर आप इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो इसको हम इस तरह से मिला लेंगे। तो पानी इसमें हमने सिर्फ दो से तीन चम्मच डाला है, आप देख कर डालिएगा क्योंकि सब्जियां भी अपना पानी रिलीज़ करती हैं। तो इस तरह से अब हम इसको अच्छे से दबा दबा के इस तरह से हमने इसको तैयार कर लिया है। तो अगर आपका गीला हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं। अगर आपका बहुत टाइट हो जाता है तो थोड़ा सा पानी डाल के उसको, उसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर लीजिएगा।
तो देखिए यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम इस तरह से, जिस तरह से हमने शेप बनाया था पकौड़ों का तो ये थोड़ा सा लंबे में बनाया है। इस तरह से हम डाल देंगे। आप इसको अपने मनपसंद शेप में बना सकते हैं। तो देखिए गरम तेल में इसको थोड़ी देर के लिए पड़े रहने देंगे और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा पलट देंगे। तो पलटने के बाद जब एक साइड से थोड़ा सा गोल्डन हो जाएगा तो हम इसको पलट देंगे और अच्छे से उलट पुलट कर अब हमें सेक लेना है इसे। तो देखिए ये अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। तो इस तरह से अब हम इसको निकाल लेंगे। अब बाकी बचे हुए बैटर से हम और पकौड़े इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए बाकी भी हम इसमें डाल देते हैं पकौड़े और ये फ्राई हो जाएँगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी पकौड़ों को यहाँ पर डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्लेट में हमने रखा हुआ है, सॉस रखा है और सॉस के साथ ये पकौड़े रखे हैं। बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ खा सकते हैं। तो मैंने सॉस रखा हुआ है तो देखिए इसकी क्रिस्पनेस देखिए कितनी अच्छी है और बहुत ही कुरकुरे बनते हैं। तो मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ। तो देखिए ये कितने अच्छे से अंदर तक पक गए हैं और बहुत ही कुरकुरे से टेस्टी, टेस्ट इसका बहुत लाजवाब है, आप ज़रूर बनाइएगा।